हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the mom classes में। और राजस्थान सामान्य ज्ञान के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हम पढ़ रहे थे, एक हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस कर रहे थे। अब तक हमने 700 प्रश्नों को डिस्कस किया। आज का जो वीडियो है इसमें हम 100 प्रश्नों को पढ़ेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। तो पहला जो क्वेश्चन रखा गया है कि राष्ट्रध्वज को कब अपनाया गया। कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रध्वज को अपनाया गया और हमारा जो राष्ट्रध्वज है वो तिरंगा है। राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? तो ये 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया, जबकि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रध्वज को अपनाया गया। हिजरी सन कब प्रारंभ हुआ? तो हिजरी सन की बात करें तो ये 16 जुलाई 622 को शुरू हुआ था। कौन सा सन? हिजरी सन, काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसी के साथ बात करें राष्ट्रीय पंचांग को कब अपनाया गया। हमारा भारत का जो राष्ट्रीय पंचांग है इसको कब अपनाया गया? तो ये 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो इस्लाम धर्म जिन्होंने शुरू किया था ये हज़रत मोहम्मद थे। कौन थे? हज़रत मोहम्मद के द्वारा इस्लाम धर्म को शुरू किया करवाया गया। और राजस्थान में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो ये जैसलमेर रहेगा। इसी संदर्भ में बात करें तो राजस्थान में वर्तमान संभाग और जिलों की संख्या का क्रम कितना है? तो वर्तमान संभागों की संख्या बात करें तो सात है, जबकि जिलों की बात करें तो तैंतीस है। काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसी के साथ बात करें तो पश्चिमी राजस्थान का अत्यंत उपयोगी एवं महत्वपूर्ण वृक्ष कौन सा है? तो पश्चिमी राजस्थान का जो अत्यंत महत्वपूर्ण और उपयोगी वृक्ष जो है ये खेजड़ी है, जो कि राज्य पशु सॉरी वृक्ष है। राजस्थान का तैंतीसवां जिला कौन सा है? तो तैंतीसवां जिला प्रतापगढ़ है और कई बार ये एग्जाम में पूछा भी गया है। राजस्थान का वर्तमान जो स्वरूप है किस दिन अस्तित्व में आया? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान अपने अस्तित्व में आया। राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? तो तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा एवं छोटा जिला कौन सा है? तो सबसे बड़ा पूछा जाए तो जैसलमेर, सबसे छोटा पूछा जाए तो धौलपुर। राजस्थान का दक्षिणी पश्चिमी सीमा किस राज्य से मिलती है? तो दक्षिणी पश्चिमी जो सीमा है, ये जो सीमा है ये गुजरात से लगती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। राजस्थान की पूर्व से पश्चिम कर्ण की लंबाई कितनी है? तो पूर्व से जो पश्चिम जो लंबाई है ये आठ सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर है। इसी संदर्भ में बात करें तो राजस्थान से दक्षिण के कर्ण की कितनी लंबाई है? तो ये बात करें तो दक्षिण उत्तर से दक्षिण की बात करें तो 826 किलोमीटर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन। इसी के साथ बात करें नेक्स्ट दोस्तों, अगला हमारा क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट। राजस्थान की स्थलीय सीमा अर्थात पूरा जो घेरा है राजस्थान का, जिसका जो विषम कोणीय चतुर्भुज आकार है, तो इसका जो पूर्ण घेरा है ये उनसठ सौ वर्ग किलोमीटर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जाए तो जोधपुर है, जबकि जनसंख्या की दृष्टि से पूछा जाए तो वो जयपुर है। इसी संदर्भ में बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दशक जो है इस जिले में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक हुई तो जैसलमेर में सर्वाधिक वृद्धि हुई थी। किस दशक में? उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के मध्य वाला जो दशक रहा। राजस्थान भारत में औद्योगिक क्षेत्र में पंजीकृत कारखानों की दृष्टि से अपना स्थान रखता है, तो औद्योगिक जो दृष्टि है उसके आधार पर राजस्थान जो है ये सोलहवां स्थान रखता है। इसी के साथ बात करें तो राजस्थान में सबसे कम जनसंख्या वृद्धि वाला जिला कौन सा है? तो जनसंख्या वृद्धि वाला जिला सबसे कम पूछा जाए तो वो पाली है, जबकि सर्वाधिक हमने देखा कि जो दशक था उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के मध्य तो वो जैसलमेर रहा था। राजस्थान में सात संभाग है और सबसे अधिक जिले किस संभाग में है तो जोधपुर जिले में सर्वाधिक जो संभाग है जोधपुर, उसमें सर्वाधिक जिले हैं। इसी के साथ बात करें तो राजस्थान से कितने राज्यों की सीमा लगती है? तो राजस्थान से सीमाओं की बात करें तो पाँच राज्यों की सीमा लगती है। सबसे कम पूछा जाए तो पंजाब की ओर, सबसे अधिक पूछा जाए तो वो मध्य प्रदेश की लगती है। मध्य प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश, गुजरात, इसी के साथ हमने देखा कि पाँच राज्यों के साथ राजस्थान की सीमा लगती है। राजस्थान राज्य का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षर जिला कोटा है। इसी के साथ बात करें तो राज्य का प्रथम संपूर्ण साक्षर आदिवासी जिला कौन सा है? तो संपूर्ण साक्षर आदिवासी जो जिला है ये डूंगरपुर है। नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान जो राज्य है इसका सबसे कम साक्षर जिला कौन सा है? तो ये बांसवाड़ा है। नेक्स्ट बात करते हैं कि जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का भारत में आठवां स्थान है, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला स्थान है। राजस्थान का सबसे ऊंचा पर्वत जो है गुरु शिखर, इसकी ऊंचाई जो कितनी है ये सत्रह सौ सताईस मीटर है और कई बार एग्जाम में ये 1722 मीटर भी दी होती है। तो दोनों में कन्फ्यूज़न क्रिएट नहीं करना है और ये दोनों ही कई बार एग्जाम में देखने को मिले तो हम 1722 को मोस्टली रखेंगे। राजस्थान का सर्वाधिक गर्म जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक गर्म जो जिला है ये गंगानगर नहीं अपितु वर्तमान में चूरू जिला है। चूरू जिला सर्वाधिक गर्म जिला है और राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र जिला पूछा जाए और ये झालावाड़ रहेगा। राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र स्थान कौन सा है? तो ये माउंट आबू है जो कि सिरोही में पड़ता है। और इसी के साथ बात करें तो 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत कितना है? तो अनुसूचित जो जाति है इसका उन्नीस पॉइंट सत्रह पॉइंट नौ प्रतिशत है, जबकि ये जो अनुसूचित जनजाति है जिसे हम एस सी कहते हैं ये शेड्यूल्ड कास्ट होती है, जबकि एस सी और एस टी होती है।
तो एसटी का पूछा जाए, अनुसूचित जाति होती है एसटी और अनुसूचित जो जाति होती है ये होती है एससी। इनका जो प्रतिशत है ये सत्रह पॉइंट नौ है और एसटी का जो प्रतिशत है ये बारह पॉइंट चौवालीस है। दो राजस्थान का कौन सा जिला अति आर्द्र जलवायु प्रदेश में स्थित है? तो ये बांसवाड़ा है। इसी के साथ बात करें तो राजस्थान के पश्चिमी भागों में अत्यधिक उच्च तापमान का क्या कारण है? तो ये रेतीली भूमि के कारण अत्यधिक तापमान है। मरुस्थलीकरण होने का राजस्थान में मुख्य कारण है। तो मरुस्थलीकरण होने का जो मुख्य कारण है ये वनस्पति का क्षय है, यानी यहाँ पर वनस्पति को इतना महत्व नहीं है, यहाँ पर वनस्पति का उत्पादन कम होता है। कर्नल जेम्स टोड ने किस पर्वत शिखर को संतों का शिखर कहा? तो ये जो गुरु शिखर है जो कि माउंट आबू सिरोही में पड़ता है, इसे संतों का शिखर कहा और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अरावली पर्वत श्रृंखला में किस नदी प्रणाली द्वारा बीच से विभाजित की जाती है? तो अरावली जो पर्वत श्रृंखला है राजस्थान के नहीं अपितु पूरे भारत की प्राचीनतम जो पर्वत श्रृंखला है, इसको दो भागों में बांटने का जो कार्य जो नदी प्रणाली करती है तो लूणी और बनास जो नदी है इनके द्वारा इन अरावली पर्वतमाला को दो भागों में डिवाइड किया जाता है। राजस्थान का वह कौन सा जिला है जो आज़ादी से पहले ब्रिटिश शासन के अधीन थे? तो राजस्थान का जो अजमेर मेरवाड़ा जो प्रदेश था ये आज़ादी के समय अंग्रेजों के अधीन था। टेथिस सागर के अवशेष वर्तमान में कहाँ पाए जाते हैं? तो सांभर के आसपास का जो क्षेत्र है यहाँ पर टेथिस सागर के अवशेष पाए जाते हैं, क्योंकि समुद्र खारा होता है और यहाँ पर सर्वाधिक राजस्थान का नहीं अपितु पूरे भारत का सबसे ज़्यादा नमक उत्पादन होता है। राज्य स्तरीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना जिन राज्यों के द्वारा की गई वे राज्य कौन से हैं? तो राजस्थान और पश्चिम बंगाल के द्वारा राज्य स्तरीय जो मानव अधिकार आयोग है इनकी स्थापना की गई। नेक्स्ट बात करें तो राजस्थानी भाषा की उत्पत्ति काल है तो ग्यारहवीं सदी मानी जाती है राजस्थानी भाषा की उत्पत्ति का काल। नेक्स्ट बात करें तो स्पेशल कंपोनेंट प्लान किस विकास से संबंधित है? तो ग्रामीण जो समुदाय है इनसे संबंधित है स्पेशल कंपोनेंट जो कंपोनेंट प्लान है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान में प्रस्तावित निर्यात संवर्धन औद्योगिक उद्यान को किसकी सहायता से स्थापित किया गया? तो भारत सरकार के द्वारा राजस्थान में जो प्रस्तावित है निर्यात संवर्धन औद्योगिक उद्यान इनकी स्थापना की गई। और इसी संदर्भ में बात करें तो अंतर्देशीय आध्यान डिपो निकट भविष्य में राजस्थान में स्थापित होगा, तो ये जयपुर में स्थापित होगा। अंतर्देशीय जो आधान डिपो है इसकी स्थापना जयपुर में की जाएगी। और इसी संदर्भ में बात करें तो सवाई राम सिंह ने राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना किस वर्ष की? तो सवाई राम सिंह जो शासन करता थे ये जयपुर के थे और इनके द्वारा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना जयपुर में की गई। नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान में गौरव के नाम से किस वृक्ष को जाना जाता है? तो खेजड़ी जो है ये राजस्थान का गौरव वृक्ष कहलाता है।
नेक्स्ट दोस्तों बात करें काफ़ी इंपॉर्टेंट 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम महिला साक्षरता जिला वाला जो जिला है ये जालोर जिला है। जालोर में सबसे कम महिला साक्षर है यहाँ पर। नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान में प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान की स्थापना कब व कहाँ की गई? जो प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान है इसकी स्थापना की बात करें तो जोधपुर में की गई और 1950 में की गई। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन हो सकता है। रविंद्र रंगमंच की स्थापना कहाँ पर की गई? तो रविंद्र जो रंगमंच है इसकी स्थापना जयपुर में की गई, काफ़ी इंपॉर्टेंट। राजा जयसिंह ने जयपुर नगर का निर्माण अपने विश्वस्त इंजीनियर जो थे विद्याधर भट्टाचार्य के सहयोग से कब करवाया? तो सत्रह में निर्माण करवाया गया था जयपुर का, जो जयपुर नगर है। इसके निर्माणकर्ता जो थे ये सवाई राजा जय सिंह थे और विद्याधर भट्टाचार्य यहाँ के वास्तुकार रहे थे। राजस्थान में सबसे ज़्यादा जंगल किस जिले में है? तो उदयपुर जिले में सर्वाधिक जंगल वाली भूमि पाई जाती है। राजस्थान का कौन सा नगर पहाड़ों की नगरी कहलाता है? तो डूंगरपुर को कहा जाता है पहाड़ों की नगरी। कनक वृंदावन जो कि जयपुर में स्थित है का निर्माण किसने करवाया? तो सवाई जय सिंह ने कनक वृंदावन की स्थापना करवाते हैं और ये जयपुर में करवाते हैं सवाई जय सिंह। लालगढ़ जूनागढ़ संग्रहालय राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो लालगढ़ एवं जूनागढ़ जो है ये बीकानेर जिले में स्थित है। राजस्थान में खेजड़ी वृक्ष की पूजा किस पर्व पर की जाती है? जो दशहरा होता है, दशहरे के दिन ये जो खेजड़ी वृक्ष होता है इसकी पूजा की जाती है राजस्थान में। नेक्स्ट बात करें तो किस ज्योतिष की तालिका के आधार पर सवाई जय सिंह ने जयपुर में वेदशाला का निर्माण करवाया? तो ये जो ज्योतिष थे, ज्योतिषी जेविडियर डी सिल्वा, इनके जो तालिका है इनके आधार पर सवाई जय सिंह ने जयपुर में वेदशाला का निर्माण करवाया। काफ़ी इंपॉर्टेंट जेवी जो जेवियर डी सिल्वा है। कर्क रेखा राजस्थान की किन जिलों से गुजरती है? तो डूंगरपुर बांसवाड़ा से गुजरती है कर्क रेखा। राजस्थान में देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत भाग निवास करता है? तो पाँच पॉइंट पाँच पचास प्रतिशत जो जनसंख्या है ये राजस्थान में निवास करती है। राज्य में कुल क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा जिला जैसलमेर का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो अड़तीस हजार चार सौ एक किलोमीटर। कितना? अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है जैसलमेर का। राज्य में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा जिला धौलपुर का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो ये तीन हजार चौंतीस वर्ग किलोमीटर है। राजकीय पुष्प रोहिड़ा राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक पाया जाता है? तो पश्चिमी जो राजस्थान का जो भाग है, ये जो पश्चिमी राजस्थान है, यहाँ पर सर्वाधिक रोहिड़ा पाया जाता है, जो कि राजकीय पुष्प है। राजकीय पुष्प रोहिड़ा का वानस्पतिक नाम क्या है? तो टिकोमेला अंडुलेटा इसका वानस्पतिक नाम है। अरावली पर्वतमाला राजस्थान में दक्षिण पश्चिम से पूर्व तक कितने किलोमीटर तक फैली हुई है? तो ये 550 किलोमीटर, कितना? 550 किलोमीटर तक फैली हुई है। अरावली जो पर्वतमाला है ये दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ। अरावली पर्वतमाला राजस्थान के दो भागों में बांटती है। इसमें राजस्थान का पश्चिमी भाग कितने प्रतिशत है? तो पश्चिमी जो भाग है ये अट्ठावन प्रतिशत है। और इसी संदर्भ में बात करें तो राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी भाग कितने प्रतिशत है? तो ये बयालीस प्रतिशत है, जो कि अरावली के द्वारा दो भागों में बांटा जाता है। अरावली पर्वत श्रृंखला में पूर्वी भाग में राजस्थान के कितने जिले आते हैं? तो पूर्वी भाग में आते हैं उन्नीस जिले। और नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान में अरावली पर्वत श्रृंखला के पूर्वी भाग में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो ये जैसलमेर जिला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। राजस्थान के जो प्राकृतिक विभागों में सबसे बड़ा भाग है तो पश्चिमी भाग जो रेतीला भाग है इसका सबसे बड़ा भाग है। अरावली पर्वत श्रृंखला की औसत ऊंचाई कितनी है? तो औसत ऊंचाई पूछी जाए दोस्तों तो वो नौ सौ सोलह मीटर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। विस्तार की दृष्टि से राजस्थान के प्राकृतिक विभागों में सबसे छोटा भाग है तो ये मध्य में स्थित अरावली पर्वतीय जो प्रदेश है ये सबसे छोटा भाग है। राजस्थान का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो शुष्क स्थान हमने देखा कि शुष्क स्थान जो पूछा जाए तो ये फलोदी है, जबकि हमने देखा इसी संदर्भ में बात की हमने झालावाड़ की और माउंट आबू की। राजस्थान में शीत ऋतु में चक्रवातों से वर्षा होती है, इसे क्या कहते हैं? तो इसे मावठ कहा जाता है। कई बार इसे मावट भी लिखा जाता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन। राजस्थान में संचालित लीड बैंक योजना के अंतर्गत कौन सा बैंक शामिल नहीं है? तो बैंक ऑफ सौराष्ट्र जो है ये राजस्थान में संचालित लीड बैंक जो योजना है इसमें सम्मिलित नहीं है। राजस्थान के किस शहर में भारत का प्रथम सर्प उद्यान स्थापित किया गया? तो कोटा में भारत का सबसे पहला कौन सा उद्यान? सर्प उद्यान स्थापित किया गया, काफी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान का गौरव किस जिले को कहा जाता है? तो चित्तौड़गढ़ को कहा जाता है राजस्थान का गौरव। और इसके जो स्थापना करता थे वो चित्रांगद मौर्य थे, मौर्य वंश के एक शासक थे। पश्चिमी मरुस्थल में विद्यमान विविध धरातलीय जो स्वरूप है किसकी प्रधानता है? तो ये बालू का स्तूपों की प्रधानता है। नेक्स्ट बात करें तो महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ किस उपलक्ष्य में बनाया? तो मालवा के जो वहाँ के जो शासक थे उनके पराजय के समय जब महाराणा कुंभा विजय हुए थे तो उस समय उन्होंने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। कौन से लोक देवता नागौर के परगने खड़नाल गांव के रहने वाले थे? तो खड़नाल गांव के जो रहने वाले थे ये पाबूजी महाराज थे। उत्पत्ति की दृष्टि से अरावली पर्वतमाला किस प्रकार की है? तो ये वलित पर्वतमाला है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अरावली पर्वत श्रृंखला किसके अवशेष है? तो ये गोंडवाना लैंड के अवशेष है अरावली पर्वतमाला के। राजस्थान के पूर्वी मैदान के जो ढाल है ये पूर्व की ओर पूर्व की ओर ढाल रखते हैं। जो राजस्थान के पूर्वी मैदान हैं, इनके जो ढाल है ये पूर्व की ओर है। कौन सा जिला राजस्थान में हृदय स्थली कहलाता है? तो अजमेर को राजस्थान का कहा जाता है हृदय। क्या कहा जाता है? हृदय, हार्ट ऑफ राजस्थान अजमेर। मरुधर के नाम से राजस्थान का कौन सा संभाग प्रसिद्ध है? जो जोधपुर संभाग को मरुधर संभाग भी कहा जाता है। राजस्थान का एक ऐसा विश्वविद्यालय जिसके अधीन नगर की सीमाओं के बाहर कोई महाविद्यालय नहीं है, वह है तो जोधपुर विश्वविद्यालय जो है। राजस्थान के वे जिले जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है, तो राजस्थान के जो जिले हैं सबसे पहले श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। कुल जिले पूछे जाए तो चार हैं। एक हज़ार यहाँ की जो सीमा है एक हज़ार बीस किलोमीटर है। विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय जो क्षेत्र है ये बाड़मेर क्षेत्र है, जो कि विश्व की क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र है। किस दर्रे से होकर जोधपुर आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? तो बर जो दर्रा है इसे जोधपुर आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है। संलग्न राज्यों को जिलों में प्रत्यक्ष राजस्थान को छूता नहीं है, तो भुज जो है ये संलग्न जो राज्य है, जो जिले हैं, ये जो भुज जिला है जो कि गुजरात का है, ये राजस्थान को नहीं छूता है। सापेक्षिक दृष्टि से राजस्थान के निम्न भू आकृति प्रदेशों के भाग को अपस्पष्ट अधर प्रवाह के क्षेत्र को जो सापेक्ष जो सापेक्षित दृष्टि है इसके आधार पर राजस्थान के निम्न भू आकृति प्रदेशों भाग जो अस्पष्ट अधर प्रवाह का क्षेत्र है, तो ये जो पश्चिमी रेतीला वाला क्षेत्र है इसे कहा जाता है। राजस्थान का भारत में किस भाग में स्थित है? तो किस भाग में पूछा जाए तो ये पश्चिमी भाग में। ऊपरमाल के नाम से जाना जाता है तो चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा की पठारी जो भूमि है इसे ऊपरमाल के नाम से जाना जाता है। ताल छापर और परिहारा वन क्षेत्र स्थित है तो शेखावाटी में स्थित है ताल छापर और परिहारा वन क्षेत्र। मरुस्थलीय क्षेत्रों में सर्वाधिक हानि जिन स्तूपों से होती है वह है तो ये बरखान से मरुस्थलीय क्षेत्र में सर्वाधिक हानि होती है और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन। अनुप्रस्थ बालू का स्तूप में सर्वाधिक विस्तार किस जिले में है? तो जोधपुर में पाए जाते हैं अनुप्रस्थ बालू का स्तूप, काफ़ी इंपॉर्टेंट। जैसलमेर जिले के अधिकांश क्षेत्र में किस प्रकार के बालू का स्तूप है? तो अनुदैर्ध्य बालू का स्तूप पाए जाते हैं जैसलमेर में, और अनुप्रस्थ जो जो बालू का स्तूप है वो जोधपुर में देखने को मिलते हैं। राजस्थान में थार मरुस्थल में कितने प्रतिशत भूभाग पर बालू का स्तूपों का विस्तार है? तो अट्ठावन प्रतिशत क्षेत्र पर बालू का स्तूपों का विस्तार है। राज्य में जनसंख्या दृष्टि से सर्वाधिक प्रतिशत भू आकृति प्रदेश है तो पूर्वी मैदान जो है यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है। राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे अधिक जो बड़े जिले हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से तो ये पश्चिमी क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट बात करें तो मानचित्र पर कर्क रेखा राजस्थान के किस जिले से होकर गुजरती है? तो बांसवाड़ा जिले से होकर गुजरती है कर्क रेखा मानचित्र के आधार पर। और नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान के किस जिले की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा सर्वाधिक लंबी है? तो जैसलमेर की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है चार किलोमीटर, काफ़ी इंपॉर्टेंट और ये सर्वाधिक लंबी है। नेक्स्ट आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो की अगर आपको पीडीएफ प्राप्त करनी है तो लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप एवं टेलीग्राम चैनल का, वहीं से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, have a nice day, wish you all the best. अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें।